हेलो दोस्तों, सेल्फ इंजीनियर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम Coil के बारे में पढ़ेंगे, जो कि हमारी आज दूसरा पार्ट होगा MOBILE REPAIRING का। दो पार्ट हम सीख चुके हैं। अगर जिसने भी हमारी वीडियो नहीं देखी है वो जाके हमारे चैनल पे पड़ी है प्लेलिस्ट में, आप देख सकते हैं, और चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से भी देख सकते हैं। मोबाइल पीसीबी में Coil कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और Coil एक Coil ए भी है जो कि ये भी दिखाई देती है मोबाइल के पीसीबी में, ऐसी सेम होती है। चलो हम Coil के बारे में डिटेल से जानते हैं। Inductor, जिसे हम Coil के नाम से जानते हैं, ये मोबाइल की पीसीबी में कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है। बगल बगल सिल्वर लाइन होती है और बीच में ब्लैक बॉडी होती है, और राउंड शेप में भी होती है, जो boost coil या फिर buck_coil के नाम से जाना जाता है। इसे हम यल से प्रदर्शित करते हैं। इसका सर्किट सिंबल कुछ इस प्रकार से होता है, जो कि आप देख पा रहे हैं। अगर आगे हम मोबाइल के सर्किट को पढ़ेंगे तो उसमें सिंबल इस प्रकार से दिखाई जाएगा और डिनोटिंग लेटर यल से वो लिखा रहेगा। इसे हम henry, milli henry, micro henry, nano henry और पिको हेनरी में मापते हैं। चलो इसको देख लेते हैं हम, इसका वर्क क्या काम होता है हमारे पीसीबी में। यह सिग्नल को फिल्टर करती है, हाई फ्रीक्वेंसी को लो फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करती है। जो हमारी boost coil होती है वो लाइट सेक्शन में यूज होती है या वोल्टेज को बूस्ट करती है। boost coil और buck_coil दो कॉइलें होती हैं, जिसके बारे में हम डिटेल्ड वीडियो बना के आगे देंगे। फिलहाल आप इतना जानो कि boost coil हमारी वोल्टेज को अप करती है और buck_coil हमारे एम्पियर को अप करती है। boost coil लाइट सेक्शन में लगी होती है और buck_coil हमारे सीपीयू सेक्शन में लगी होती है। चलो इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं अब। टेस्टिंग ऑफ Coil, जब ओके कंडीशन में होती है हमारी Coil तो हम कैसे चेक करते हैं। मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी रेंज पर सेट सेट करते हैं और Coil को चेक करने पर दोनों तरफ से बीप आती है, तो यह हमारी ओके कंडीशन में होती है। और अगर हम कंटिन्यूटी पॉइंट पर चेक करते हैं, अगर बीप साउंड नहीं आती है तो यह हमारी ओपन हो चुकी होती है Coil, तो हम उसे निकाल के हमें दूसरी Coil बदलनी पड़ती है। हमारी Coil अगर ओपन हो गई होती है तो हम उस पर जंपर नहीं लगा सकते। कुछ कॉइल्स होती हैं जिन पे हम जंपर लगा सकते हैं, उसके लिए हम डिटेल वीडियो देखेंगे। आज की वीडियो यहीं पे हम समाप्त करते हैं। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, जिससे कि हमारी वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट में अपनी राय ज़रूर देना। धन्यवाद।